जय वलो देवादी देव एकजार आठ सरी भगवान महावीरश श्वामी की जय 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 आहिंसा परमो धर्म की जय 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 परमपूझ आचर गुरुवस्री विद्या सागर जी महाजी जै की जै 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 वरिय परम पूजिए एक स्वार्ड मुर्मर्सरी प्रमान सागर जी महराज जै की जै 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 परम पूजिए रहा सागर जी महराज जै की जै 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 नमौस्त गुरुजेव नमौस्त संस्क्रित में एक कहावत है अनास्रिता लता बिलीयते आस्रे विहीन लता बिलीन हो जाती है किसी भी लता के पल्लवन और विकाश के लिए आस्रे आलंबन आवश्रक है किसी इस्तंबह का आस्रे पाकर ननीशी लता आस्मान की उचाई छूने में समर्थ हो जाती है वही आस्रे आलंबन के अभाव में मिट्टी पानी में सरगल कर नश्ट भेश्ट हो जाती है संत कहते हैं जीवन लता के पल्लवन और विकाश के लिए भी आस्रे आलंबन ज़रूरी है धर्म का आस्रे वह आलंबन है जिसका शहरा लेकर हम अपने जीवन लता को सिद्धाले की उचाई छुने में समर्थ बना सकते हैं वही उसके अभाव में बिश्यों के दलदल में सरगल कर नश्ट भेश्ट हो जाते हैं शंत कहते हैं जीवन लता को उचा उठाना चाहते हो तो धर्म के इस्तम्भका अस्रे लो लता सभाविक रूप से उपर होगी और जीवन उर्धा मुखी बनेगा सच्चे देव शास्त रगुरू धर्म के वे आधार इस्तम्भ है जो हमारे धार्मिक भावनाओं को दिप्त करते हैं हमें नई प्रेणा और मार्ग दिखाते हैं जीवन का सच्चा पाठ पढ़ाते हैं देव सास्त गुरू के शानिध का उनके सत्संग और समागम का यही एक लाव है और यह भक्ती भाव जिसके हृदे में बना है उसके जीवन की शमुन नती को कोई रोक नहीं सकता इस अर्थ में गया के लोग बड़े भागिशाली हैं आप लोगों के हृदय में देव सास्त गुरू के प्रती श्रद्धा और भक्ती कूट कूट करके भरी भी हैं यह भावना उत्रोतर और व्रिंधिगत हो हमारा मनोभाव वैसा होना चाहिए गया में पहली बार आना नहीं हुआ यह पांच्वी बार आया हूँ तीन नहीं गिना दों पांच्वी बार आप लोगों को याद नहीं रता सबसे पहली बार सम्भी सिखर की बंदना के लिए आया था दो हजार पांच के जनवरी में दूसरी बार 2007 में महावीर जेंती में आया तीसरी बार 84 में आया 2008 में और चौती बार पटना से आया 2012 में आप लोग याद नहीं है तो हम क्या करें ऐसी तो भूल जाते है कुछ लोग तो महराज को भूल गए हो यह पाचवा मौका है और भावनाओं से आप लोगों से क्या बच्चे बच्चे से मैं परचित हूँ पस अभी इधर आने का करम चल रहा था कई लोगों ने कई तरह की बाते चर्चा में की किसी की छोटी दुकान बड़ी बन गई किसी की दुकान से सोरूम हो गया किसी का अपना मकान बन गया भईया ये सब तो बदल गया तुम कहा हो सबसे महत्त की बात ये है मनुश बाहरी परिवर्तन की तरब तो सदेव शक्री रहता है भीतर के रुपांतरन के लिए सचेष्ट क्यों नहीं भीतरी बदलाव के लिए हमें सचेष्ट होने की आवशक्ता है धर्म और धर्म गुरु के शानिद्ध का लाभवी तभी है जब हम उनके शरन में जाकर अपने जीवन को रुपांतरित करने के लिए सचेष्ट हों वो पुर्शार्थ अपने जीवन में घटित करना चाहिए भक्ती भाह बहुत अच्छी बात है ये ब्रिंदिंगत होनी भी चाहिए और जिसके रिदे में सच्ची भक्ती होगी उसका जीवन बदले बिना नहीं रहेगा चार बातें कम समय में आप सब के लिए दे रहा हूँ श्रधा, भक्ती, शेवा और शमर्पन श्रधा, भक्ती, शेवा और शमर्पन देव के प्रती, गुरु के प्रती, धर्म के प्रती श्रधा होना जीवन की सबसे पहली आउशक्ता है आप सब के श्रधे में श्रधा तो है, है की नहीं है पर देखना ये है कि वो श्रधा कैसी श्रधा है श्रधा है, कैसी श्रधा है कैसी श्रधा है, मराज पक्की श्रधा है हम थोड़ी बोल रहे हैं, गया के लोग अच्छे है मैं उस श्रधा की बात नहीं कर रहा हूँ जब कभी भी हम अपनी श्रधा को नापते हैं तो अपने भावनात्मा जुकाओ मात्र से श्रधा कोई पहचान करते है लेकिन कोरे भावनात्मक लगाव या जुकाओ का नाम श्रधा नहीं है श्रधा का सच्छा आर्थ श्रधे को अपना जीवन आदर से बना कर सारे जीवन उसका अनुगामी बनने का संकल्प है भाव भावनात्मक लगाओ तो लोगों के इर्धे में बहुत जल्दी हो जाता है और कई लोग तो ऐसे होते हैं जो गंगा गए गंगा दास जमना गए जमना गए होता है ये च्छनिक जुकाओं मात्र होता है हिर्धे में सच्ची सद्धा जगाई ये अपने श्रधे को अपने जीवन का अदर से बना कर सदे उसे अपना संप्रेरक माने अपने हिर्धे में बिराजे अगर श्रधा का ये रूप आ गया तो जीवन पलट जाए चार इस्थितियां है श्रधा की एक अश्रधा श्रधा अश्रधा अश्रधा अंद श्रधा और अटल श्रधा श्रधा अश्रधा अश्रधा अंद श्रधा और अटल श्रधा श्रधा यानि जुकाव जिसे हम लोक में मानते हैं अश्रधा यानि किसी भी प्रकार के भामनात्मक लगाव का अभाव अंदस्रद्धा शरूप को पहिचाने बिना किसी के भी पीछे लग जाना अंदस्रद्धा ये कभी-कभी हमारे लिए बहुत भयावा हो जाता है इन तीनों इस्थितियों से उपरत होकर अटल श्रद्धा अरदय में होनी चाहिए और एक बार श्रदय में अटल स्द्धा प्रकट हो जाए तो जीवन की गती कभी अवरुद्ध नहीं हो सकती एक लब के श्रदय में द्रोना अचारी के प्रती स्द्धा थी उश्रे द्रोना अचारी को अपने गुरू के रूप में श्वीकार लिया था अपने हदय की वेदी में उन्हें विराज लिया था कहते हैं कि द्रोना अचारी ने एक लब को अपना ग्यान देने से इंकार कर दिया लेकिन एक लब ने कहा आप कितना भी इंकार करो अब तो मैं शीखूंगा और आप से ही शीखूंगा और आप ही मुझे सिखाओगे आप सब को कहानी पता है एक लब ने आकर क्या किया द्रोना अचारी की मिट्टी की मूर्ती बनाई एक बेदी बनाकर उस पर उन्हें विराज दिया और उन्हें अपना प्रेरक मान करने की साक्षी में सरसंधान करना सुरू किया निशाना सद जाता तो चर्नों में श्रद्धा के फूल चड़ाता उन्हें कृतगता भरा आभार प्रकट करता गुर्दे आपकी कृपा से मैं सफल हुआ और निशाना चूख जाता तो जाकर के दस दफे कान पकल कर उठा बैठक करता गुर्दे च्छमा करो मुझसे चूख हो गई अगली बार मैं सुधार करूगा जब दुरोनाचार कौरो और पांड़ों को सरसंधान सिखाने के क्रम में वन में थे आगे आगे सिकारी कुट्टे गए एक लब ने बान चलाया कुट्टों का मुझसिल गया सिलेवे मुझे साथ जब कुट्टे लोटे तो सब को आश्चर हुआ किस धर्ती पर सब्द वेदी बान चलाने वाला दूसरा कौन है यहां तो केवल अरजुन ही है और अरजुन सबसे ज़्यादा वो खलाए पता लगा कौन है पता लगाया गया देखा गया तो यह तो एकलब है एक जंगली भील है अरे तुमने यह सरसंधान किस से सिखा जेशीद रोडा चाहर प्रद्रिष्टी पड़ी गिर पड़ा चर्नों में गुर्देव आही गए आप मुझे पूरा भश्वास था एक ने एक दिन तो आप आओगे भले ठीक है यह सब बाते बात की पर यह बताओ तो मैं धनुष चलाना सिखाया किसने गुर्दे वह आप नहीं तो सिखाया मैंने मैंने तो तुम्हे लोटा दिया था गुर्दे आपने भले लोटाया हो पर मैं लोटा कहां था मैं तो आपके साथ था चलो आपको बता दू आप कहां बैठ कर मुझे सिखाए और जब द्रोनाचार ने अपनी ही प्रतिक्रती को देखा तो वे खुद भौचक कर रह गए ये है अटल स्रद्धा का परिणाम जो अरजुन जैसे धनुरदर द्रोनाचार की साक्षात उपस्थिती में नहीं सीख पाए वो एक लब ने अपनी अटल स्रद्धा के बल पर द्रोनाचार की मुर्ति से सीख लिया तो मैं आप सब से कहता हूं हृदय में अटल स्रद्धा अंकित करके रखिए एक लब बनिये वहाँ फिर कोई वितर्क नहीं होता श्रद्धा से पूर परिख्या और श्रद्धा के बाद केवल अनुकरन ऐसी श्रद्धा होनी चाहिए एक अंधा आदमी भगवान के दर्सन के लिए जा रहा था मंदिर की हो तो ने पूछा कहा जा रहा है मंदिर जा रहा है क्यों जा रहा है भगवान के दर्सन के लिए जा रहा हूं बहुत भगवान के दर्सन को जा रहे तुम अंधे तुमें भगवान दिखेंगे क्या बहुत भीया मैं अंधा हूँ भगवान तो आखवाला है वो ही मुझे देख लेगा मेरा जीवन निहाल हो जाएगा मैं अंधा हूँ तो क्या हुआ भगवान तो आख्वाला है उर्षकी दृष्टी मुझ पर पढ़ गई मैं निहाल होंगा अटल श्रद्धा श्रद्धे को अपने जीवन का आदर्स बनाकर रदय में स्थापित कीजिए और उसे ही अपनी समस्त वृत्तियों और संप्रवृत्तियों का संप्रेरख बनाईए अपने मन से पूछो तुमारी श्रद्धा की हालत क्या है सुबह मंदिर में भाव भक्ती से भगवान की पूजा करते अर्ग चढ़ाते हो धर्म मूर्ती बन जाते हो और कई कई लोग तो मंदिरे में चप्पल चोरी करके चले जाते है होता है कहां की श्रद्धा एक बार की बात एक विक्ती मंदिर में भगवान के दर्शन करते समय जाप कर रहा था आखे बंद करके अपना मूबाइल एपल का मूबाइल था टेबल पर रख दिया और जाप कर रहा था देखिए क्या श्रद्धा की बात है एक परिवार दर्शन के लिए आया उसमें तीन लड़कियां थी ये माला फेरा आखे बंद है मूबाइल उठा के चलते हैं भगवान की बेदी के सामने से मूबाइल उठा के रहे और ये मैं सम्मेज सिखर की बात कर रहा हूँ बात में सीशी टीवी कैमेरे से देखा गया तो भेद खुला कितना दुरूबल है मन तुम जिसकी पूजा करते हो उसके आदर्सों को अपने हिरदाए में कितना इस्थान देते हो सबसे बड़ी सोचने की बात ये है ज़्यादातर लोग एक प्रकार की आत्म मुगधता में जीते हैं इस सोच में जूते हैं और अपने आपको कृतार्त महसूस करते हैं कि मैंने घंटे भर की पूजा कर ली मेरा जीवन तर गया क्योंकि मैंने एक घंटे तक पुन्न कमा लिया संत कहते हैं पुन्न कमाने से जीवन नहीं तरेगा ध्यान से सुनना पुन्न कमाने से जीवन नहीं तरेगा जीवन तो जीवन को पुन्न बनाने से तरेगा पुन्नक बनाने के लिए सोचो पुन्नक कमाने की तो तुम नित्द सोचते हो जीवन पुन्नक अब बनेगा जब तुम्हारी स्रद्धा अटलफ होगी और उस स्रद्धा के बलुहुते तुम गलत करने से बचोगे देखे अटल स्रद्धा मनुष्य के जीवन में कैसा बदलाव लाती एक इविक ती जिसके सुबह की शुरुवात सराब की कुलेशे होती थी लोगों नोशे बहुत बदलने की कोशिश की पर बदला नहीं एक रोज मेरा केशलोच हो रहा था जब लोगों की होन हार अच्छी होती है तो अपने आप निमित बन जाता है वो मेरा केशलोच हो रहा था केशलोच देखने के लिए आ गया उन दिनों की बात है जब मेरे बाल बहुत घने थे और लगवक तीन घंटे की करीब केशलोच में लगते थे में केशलोच कर रहा था वो लगवक दो घंटे तक मेरी केशलोच को अपलग देखता रहा रोता रहा रोता रहा लोच पूरा होने के बाद चर्नों में गिरा और सिर रखा कहा गुर्देव मेरा उधार करो आज से मैं अपनी सारी बुराईयों को छोड़ता हूँ आप मेरे हिर्दे में बैठ गया है मैंने का भईया पके रहना क्योंकि बहुत सारे सरावियों का पूराना रिकार्ड है छोड़ देते हैं और छोड़ते इदर सुरू कर देते हैं भरोसा नहीं रहता उस विक्ति ने सराव छुड़ा उसके बाद करीब एक मेहने बाद मैंने ऐसी पूछा यह बताओ तुमारा नियम पल रहा है बहुत पल रहा है अच्छे से पल रहा है अब चिंता की बात नहीं हमने कहा कभी लेने की इच्छा तो नहीं आई बहुत इच्छा तो ही पर आपने नहीं लेने दिया आपने रोग दिया मैंने कहा मैंने रोग दिया तुम तो मुझसे मिले ही एक मेहने बाद हो महरा जी जब भी मेरे मन में लेने की इच्छा होती है आपकी तस्वीर मेरे आँखों के शामने आ जाती है और जब आपको देखता हूँ तो इच्छा ही नहीं होती है और उसे वेक्ति के जीवन में इतना बड़ा बदला हुआ कि आज वो साथ प्रितमा का पालन कर रहा है बीस साल का पालन अटल स्रद्दा इसको बोलते हैं आप दिख जाते हो अगर कई लोग तो ऐसे हैं कि महराज भी दिख जाए तो थोड़ा सा मूझ छिपा के काम करें हमें अपने आपको भीतर से मजबूत बनाने की जरूरत है जब तक अंतर मन मजबूत नहीं होगा जीवन का उधार नहीं होगा ऐसी स्रद्धा सूत प्रिनित होकर आगे बढ़ो एक बार जीवन में जिसे आदर से बना लिया उसकी छवी अंतिम सास तक बनी रहनी चाहिए तब जीवन में कुछ लाब होता है और नहीं तो पल पल में रंग बदलने वालों के जीवन का ढंग नहीं बदलता तो गुरू श्रद्धा फिर है गुरू भक्ती भक्ती क्या है भक्ती किसको बोलते है किसको बोलते है भक्ती आप लो भक्ती करते हो कि नहीं करते हो बोलो भक्ती करते हो कि नहीं करते हो आप लो बोलना गया वालो बोलो तो थोड़ा नहीं करते हैं बोलो ना जम से ठढ़ो भी तुम लोग नमबर नहीं इधर वाले बोलेंगे भक्ती करते हो ना इतने धीमे क्यों बोलो ना जम से करते हैं इधर वाले बोलो यह यह लोग करती हैं इसलिए आवाज दिख रही है तुम लोगों के आवाज कमजोर है महराज कह रहे हैं ये लोग खुले में करते हैं ये लोग पर्दे के पीछे करते हैं इसलिए आवाज दभी दभी सवाल है भक्ती क्या किशे भक्ती के रूप में मानते हो किशे भक्ती के रूप में श्वीकार करते हो जाके गुनानुवाद कर लेना भक्ति है नाचिकान कर लेना भक्ति है पूजा के चार शब्द पढ़ लेना भक्ति है क्या है भक्ति? भक्ति का मतलब है भाव विशुधी युक्त अनुरा तुम प्रतक्ष रहो न रहो तुम्हारा अनुराग बना रहना चाहिए ये है भक्ती जिसके प्रती भक्ती होगी अनुराग उत्रोत्तर प्रगार होगा घटेगानी बढ़ेगा कौन सा अनुराग भाव विशुद्धी युक्त अनुराग राग तो तुम्हारा चाहिए जिससे बढ़ जाता है कई लोगों को साधुओं से भी राग हो जाता है नहीं राग मत रखो अनुराग रखो और कैसा अनुराग भाव विशुद्धी युक्त अनुराग जिसमें अपना व्यक्तिकत कोई श्वार्थ ना हो केवल अपने जीवन को निर्मल और पवित्र बनाने की भाव ना हो सामने वाले से सही पेर ना पाने का एक मनोभाव हो ये भक्ति हमारे जीवन की एक बड़ी संपत्ति है तुमारे हृदय में भाव विशिद्य युक्त अनुराग जितना बढ़ेगा बिश्यों का अनुराग उतना ही घटेगा बिश्यों का राग घटेगा यानि जितनी भक्ति बढ़ेगी उतनी विरक्ति बढ़ेगी क्योंकि भक्ति में विरक्ति का बीज है। भक्ति तो है, अरे हम तो महराज के परम भक्त हैं। अच्छी बात है भाईया, भक्त हो, थोड़ा देख तो लो, भक्त हो की बिभक्त है। भक्त हो की बिभक्त ये भी देखो। अगर तुमारे अंदर सच्छी भक्ति है, तर जीवन के विकास के क्रम में आगे बढ़ना चाहिए कई लोग 25 बरस से पहली क्लास में है बोलो है ना इधर तो अनलोक हो गया उनका भी भी लॉक्डॉन ही है जहां थे वही जसके तस जीवन आगे कैसे बढ़ेगा अगर रदय में भक्ती बढ़ेगी तो धीरे धीरे विरक्ती के संसकार भी बढ़ेंगे बढ़ना चाहिए आज गुरु भक्तों की कमी नहीं है पर भक्ती की कमी दिखती है इसका ही एक कूपरिनाम है कि जेनियों के समारोहों में भी दिन में खाने वालों का टोटा दिखता है और रात में खाने वालों की लाइन लगती है उनमें तथाकथित गुरु भक्त भी होते हैं होते हैं कि नहीं होते बोलो तो गुरु भक्त बड़ा रहे हैं भक्ती घट रही है मैं गुरु भक्त कहलाऊं न कहलाऊं उसकी परवा मत करना प्रभू से एक ही काम ना करना है प्रभू मेरी गुरु भक्ती मेरी आखरी सास तक बनी रहे और कुछ न रहे वही तुम्हें बचाएगी उस से ही तुम्हारा मारगप प्रसस्त होगा और कोई दूसरा रास्ता नहीं है तो गुरु श्रद्धा गुरु भक्ती फिर है गुरु सेवा मराज आप तो सेवा का मौका ही नहीं देते आजकल आप बया बत्ती कराते ही नहीं हो अरे भया हाथ पाओ दबाना ही सेवा नहीं है ये तो उपरी सेवा है असली सेवा क्या है अपने आचरन और वहवार से गुरु के गौरों को वढ़ाना ही उनकी सची सेवा है अपने आचरन और वहवार को ऐसा रखो कि उससे उनका गौरों बढ़े अरे ये तो अमुक का भगत है अमुक का सिच्च है तुम्हें देखकर लोग तुम्हारे गुरु के प्रती शर्द्धा भी भूत हो जाए यही तुम्हारी सची सेवा है ऐसी सेवा जब तक नहीं होगी तब तक जीवन का पथ प्रसस्त नहीं होगा उपरी सेवा के लिए तुम्हारे हिदे में जितनी तथ परता होती है आंत्रिक सेवा का भाव प्रकट हो जाए बेड़ा पार होगा वह भावना जगना चाहिए और चौंते क्रम में हैं गुरू शमर्पन समर्पन पराकाष्ठा है कोई शाधरन बात नहीं है समर्पित हो जाने का मतलब शर्नागत हो जाना अपनी इच्छा सक्ती को अर्पित कर देना अपनी निर्णे सक्ती को अर्पित कर देना अपनी समझ सक्ती को अर्पित कर देने का नाम शमर्पन है ठीक वैसे ही जैसे बिल्ली अपने बच्चे को मूँ से उठाती है जहां रखती है वो रह जाता है जहां उठाती है उठके चला जाता है उसकी अपनी कोई निजी इच्छा नहीं ये सरलागती है शमर्पन इशे कहते हैं वो शमर्पन का भाव आजकर लोग कहने को तो समर्पित कहलाते हैं पर गुरूओं को चलाने की कोशिश करने लगते हैं चलने की बात तो दूर है ये हमारे मार्ग की बाधाएं हैं आज के इस प्रशंग में गया के लोगों की गुरु भक्ती मैं देख रहा हूँ उस गुरु भक्ती को उत्रोत्तर बढ़ाए 2008 के चातुर मास की फसल के रूप में एक तैयार हुए विमल जी हमारे साथ है और इसे गया को एक नई पहचान मिली बहुत सारे लोग आज ब्रती हैं ने में देवेंद भाई जी भी हैं और भी यहां बहुत लोग ब्रती बने हैं है ना गुलाब चंजी है देवेंद एफो आई देवेंद वो और मुझे नहीं मालूम कई महलाओं में भी लोगों ने ब्रती धारन किये तो लोगों ने ग्रहन किया हमारी कोशिश होनी चाहिए अपने जीवन को आगे बढ़ने की इस बार सम्मेज सिखर की यात्रा थी यात्रा लंबी आगर तो आप लोगों का भी था पर मौशम लंबी यात्रा यात्रा जंचरम और ठकान को देखते वे मन कम था लेकिन सच पूछो तो यहां आने के पीछे पूरा स्रे हमारे भिमल जी को जाता जब यहां आये थे तो हमारे साथ बाबा जी थे सांतिलाल जी वो तो चले गए अब दूसरे बाबा जी प्रकट हो गए लगातार इस उम्रे में भी अपनी शाधना और तत्परता आप सबको पता है कि इस लोच भी यह करते हैं एक भुग दिन की होती है और रस परित्याक के साथ भोजन करते हैं बस उपर से कपड़ा है अंदर से तो यह मुनी ही है यह अच्छा विशह है गौरों का विशह है और आप लोग भी ऐसी ही भावना बना कर अपने जीवन को आगे बढ़ाने का प्रयास करें बोलिए परम पूज आचार गुरुवा श्री विद्या सागर्दी महरादा